इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि बेसिक चार जो डायमेंशन होती हैं किसी भी डेटा सेट की, first one is composition, second one is distribution, third one is आपका जो है क्या होता है comparison, the fourth one is relationship. इनको कैसे देखना है, राइट? चलिए देखते हैं। स्क्रीन में आपके साथ शेयर करता हूँ एंड स्क्रीन पे जाके इनको अच्छे से समझते हैं। And believe me it's very easy to do. So अगर आप साथ साथ चलते रहें तो आपको ईजीली समझ आ जाएगा। मैं यहाँ पे Pandas के अंदर ही राइट क्लिक करके नई फाइल बनाता हूँ, नाम रखता हूँ zero five basic four dimensions dot I P Y N B. मैं इसको EDA का नाम नहीं दे रहा, सिर्फ आपको समझाने के लिए कि जब आप इनको फाइल्स को ओपन करें आपको समझ आ जाए, ठीक है। सो फोर डायमेंशंस फॉर EDA, यहाँ पे मैं इन साइड लिख रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। हमारी पहली डायमेंशन है कंपोजिशन, दूसरी है डिस्ट्रीब्यूशन, तीसरी कंपैरिजन एंड कंपैरिजन एंड चौथी इज रिलेशनशिप। इन चारों को हम देखने वाले हैं, ठीक है। यहाँ से मैंने DataAnalysis का जो है ओपन किया, वाई दबा के इसको कोड कर लिया, इंपोर्ट Pandas, ऐसे मैंने कर लिया, ठीक है। अब ये होगी पहली लाइब्रेरी, यहाँ पे इसे रन करते हैं। यहाँ तक समझ आ गई जी आपको, आसान वही काम। अब आप देख रहे हैं ना, आहिस्ता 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 मैं हेडिंग्स भी देने लग गया हूँ, मैं थोड़ा सा डिफाइन भी करने लग गया हूँ जुपिटर नोटबुक को। जब आप EDA के एंड तक जाएंगे ना, आपको क्लासिकल आला किस्म की जुपिटर नोटबुक बनाने आ जाएगी, जिसमें आप सारी डिटेल्स देते हैं। जैसे पिछले लेक्चर में मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे देखें हमने पहले डिफाइन किया कि क्या करने वाले हैं, फिर नीचे आके हमने उनको कोड में लिखा। सो ये स्ट्रेटजी इंशाल्लाह आने वाले दिनों में हम अडेप्ट करेंगे, but for now you just need to check कि आप किस तरीके से नोटबुक बनाते हैं, ठीक है। ओके जी, अच्छा जी, इंपोर्ट Pandas कर लिया। अब करते हैं data load, load the data. Again वही चीज़ है, D F is equal to P D dot read C S V. अब मुझे तो पाथ याद हो गया, आपको पता नहीं हुआ कि नहीं हुआ। Double zero data sets slash Titanic dot C S V, ये मेरे पास डेटा है, इसको हम लोड करते हैं एंड here we go, ठीक है जी। अब हमने क्या करना है अगला काम, सबसे पहला जो टारगेट होता है ना, मैं हमेशा डी एफ लिखता आया हूँ यहाँ पे, this prints the whole data, ठीक है। ये बीच में डॉट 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 लगा के सारा डेटा प्रिंट कर देता है, लेकिन इससे बेहतर है कि डॉट हेड लगाएं, डॉट लगा के हेड लगाएं। ये जो फंक्शन है ये क्या करता है, पहली कुछ रोज़ को आपके सामने प्रिंट करता है, which is a kind of glimpse of the data. Glimpse, glimpse means आपके डेटा को कैसे आप देख सकते हैं। अगर मैं इसमें रोज़ को भी डिफाइन कर दूँ ना, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे पाँच लिखता हूँ, It will show me the first five. यहाँ पे मैं दस लिखता हूँ, it will show me the first ten rows. ठीक है, समझ आई बात की? And this is how you can define. Usually पाँच is fine and people do use only head function like this. इसकी मिसाल मैं ऐसे देता होता हूँ कि ये मैं बैठा हूँ, पूरी बॉडी है, हेड का मतलब है कि बॉडी पार्ट का कुछ हिस्सा जस्ट टू सी कि मैं क्या हूँ, यानी कि हमारी शनाख्त हमारे चेहरों से होती है। ऐसे ही है, डेटा की शनाख्त करने के लिए डेटा का हेड की कमांड हम लगा के डेटा को अंडरस्टैंड करते हैं कि क्या है। समझ आ गई बात की? This is the first thing. अब आगे चलते हैं। ये मैंने हेड की कमांड लगाई, डेटा के बारे में पहले देखना स्टार्ट किया और मुझे डेटा की बेस पे पता चल गया कि कौन सा कॉलम क्या है और यहाँ पे क्या हो रहा है। ठीक है, अब अगला काम हम क्या करते हैं, डी एफ डॉट शेप ये कमांड लिखते हैं और ये हमें कमांड क्या बताती है, रोज कॉमा कॉलम्स। समझ आई बात की? यानी कि कितने डेटा के अंदर रोज हैं, कितने कॉलम्स हैं। लेकिन ये मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा डी एफ डॉट शेप। इसको मैं लिखता हूँ प्रिंट एफ। अब आपको पता लगना है कि मैंने क्यों एफ स्ट्रिंग आपको सिखाई है। ठीक है, लेट्स सी, लेट्स सी, अब आपको समझ लगेगा। अच्छा, अगर मैं डी एफ शेप के आगे इंडेक्स जीरो लिखूं तो इन दोनों में से कौन सी चीज़ प्रिंट होगी, कोई बता सकता है? आठ सौ इक्यानवे। अगर मैं वन लिखूं, ये है फिफ्टीन, इसका मतलब कॉलम, इसका मतलब डी एफ शेप की जीरो इंडेक्स को रोज बोलते हैं एंड फर्स्ट इंडेक्स को कॉलम्स बोलते हैं। यही चीज़ हम यहाँ पे प्रिंट करेंगे, print the number of rows and columns using F string. देखें, ये है फ़ायदा गिटहब कोपायलट का, not the other way around. समझ आई बात की? बजाय इसके कि मैं डी एफ शेप लिखूं, क्योंकि इन चीज़ों को मैंने लोगों को भी बताना है, so I will use print F string rows is equal to this one, column is equal to this one. वही फॉर्मूला जो मैंने आपको ऊपर लिख के दिखाया। And that's the beauty, this is the beauty actually of using F string. लेकिन यू नो, मैं जल्दी सेटिस्फाई होने वाला बंदा नहीं हूँ ऐसे कामों से, तो मैं इसमें थोड़ा सा और, वो कहते हैं ना, थोड़ी सी मलाइयाँ डाल के अच्छे किस्म की लस्सी तैयार करता हूँ ताकि ज़रा मज़ा तो आए ना पीने का। So this is how you can play with F strings and this shows आप कितना एफर्ट कर रहे हैं किसी एक नोटबुक पे। फ्यूचर में अगर आप ये नोटबुक कैगल पे अपलोड करें और लोगों को समझ ही ना आए क्या हो रहा है, इससे अच्छा नहीं है कि आप ये ना ही करें। सो दैट्स वाई अपना एक स्टाइल बनाएँ कि किस तरीके से चीज़ों को प्रेजेंट करना है। एंड नाउ आई नो कि ये चल रहा है। अभी भी कुछ गड़बड़ है, वो क्या है मैं भी आपको बता देता हूँ। नंबर ऑफ रोज कॉपी, Number of columns, control enter, and this is now much better. Of course I don't need comma, that's how it goes. सही है? And now it, it it's pretty much defined and refined. अब डेटा की पहली चीज़ आपको पता चल गई कि डेटा में कितनी रोज़ हैं, कितने कॉलम्स हैं। ये भी पता चल गया कि कॉलम्स कैसे दिखते हैं, डेटा कैसा दिखता है। दो चीज़ें पता चल गई। अब तीसरी चीज़ पे चलते हैं। This is actually composition part. ये कंपोजिशन का पार्ट हम कर रहे हैं। यहाँ से मैं इसे लिख देता हूँ कंपोजिशन। कंपोजिशन का मतलब है कि डेटा कैसे कैसे किस तरीके से बना हुआ है। अब आगे चलते हैं। यहाँ पे शेप देख ली मैंने। अब मैं डी एफ डॉट इन्फो की एक फंक्शन को यूज़ करूँगा। बाय द वे यहाँ पे शेप के आगे मैंने ये नहीं लगाया, अगर ये ब्रैकेट्स लगे that shows this is a function. अब आपकी असाइनमेंट क्या है, आपने देखना है अगर ब्रैकेट नहीं है तो इसको क्या कहते हैं, अगर ब्रैकेट नहीं है तो इसको क्या कहते हैं, ब्रैकेट हो तो इसको फंक्शन बोलते हैं, अगर नहीं है तो इसे क्या कहते हैं। और ये असाइनमेंट ऐसी है जो आपने समझनी है और इन, इसको समझ के फिर बाद में आपने डिस्कॉर्ड के अंदर बतानी है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब सुनिएगा, असाइनमेंट लिख लें आप, टाइम लें अपना। कई फर्स्ट बेंचर होंगे जेह्ड़े हुणी सर्च करन लग गए ने, मेरे लेक्चर की तरफ देखें, बाद में सर्च कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखें डी एफ डॉट इन्फो लिखा मैंने। D F dot info means information about the whole data and here we go. सबसे पहले आएगा कि ये डेटा क्या है। ये Pandas की डेटा स्ट्रक्चर डेटा फ्रेम है। जैसे मैंने सीरीज का बताया था पिछले लेक्चर में, ये डेटा फ्रेम है, पहली चीज़। अब चलते हैं दूसरी चीज़ की तरफ, रेंज इंडेक्स। 891 एंट्रीज हैं। That's another name of rows, observation को एंट्रीज भी बोला जाता है, समझ आई। Then you have the index range 0 से 890। अब अगर कोई ये कहे कि इसमें 890 रोज हैं लिखी हुई, आप कह रहे हैं 891 हैं, तो भाई go back and revise your lectures. Data column कितने हैं? ये 15। अब हर डेटा कॉलम की डेटा टाइप ये पड़ी है और उसके अंदर जो नॉट नल मीन्स जो फील्ड वैल्यूज हैं उनका नंबर लिखा हुआ है। अगर ये नंबर कम है इसका मतलब है इसमें से अगर ये माइनस करें तो वो आ जाएंगे मिसिंग वैल्यूज, जो वैल्यूज अवेलेबल नहीं है, जो खाली डिब्बे हैं। And then you have all other data set. इधर तो बेड़ा गर्क हुए ना, 203 वैल्यूज हैं जो फील्ड हैं, बाकी सारे खाली। And of course you can see the things. अब डेटा टाइप्स हमारे पास कौन कौन सी हैं? दो हैं हमारे पास बूलियन डेटा टाइप्स दो हैं हमारे पास फ्लोट 64। क्या होते हैं 64? Don't worry at the moment, क्योंकि ये आपकी असाइनमेंट होगी, आपने चेक करना है 8, 16, 32, 64, 128, ये क्या होते हैं जब भी किसी डेटा टाइप के साथ लगते हैं। Usually is the method how the data is stored in pandas, ठीक है, लेकिन आपने इसे चेक करना है। This is your second assignment for today. Bits bytes का नहीं मुझे पता, आपने चेक करके प्रॉपर आंसर ढूंढना है कि इंटीजर के साथ क्यों लिखा जाता है। ऑफ कोर्स जो चीज़ 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 512, 1024 में होती है वो बिट्स बाइट्स में होती है, लेकिन क्यों? अच्छा जी, फिर आता है integer 64। This is like 4 of the columns are integer and 7 are objects. अब आप सोच रहे होंगे यार यहाँ पे बूलियन है, इसकी तो समझ आती है ट्रू फॉल्स है, फ्लोट है इसकी भी समझ आती है कि ये डेसिमल पॉइंट वैल्यू है, इंटीजर की भी समझ आती है, ये ऑब्जेक्ट नई कैटेगरी नहीं आ गई, तो क्यों ना हम देख ही लें ऑब्जेक्ट क्या है। ऑब्जेक्ट है जी क्लास, और अगर हम डेटा में ऊपर जाएं हियर जो चीज़ कैटेगरिकली डिफाइन होती है या तो वो कैटेगरी में आती है या ऑब्जेक्ट के अंदर आती है। So categories are either objects और कैटेगरीज। ये बात याद रखनी है हमेशा, ये वो चीज़ है जो आपने फ्यूचर में बहुत दफ़ा यूज़ करनी है। जब भी कैटेगोरिकल कॉलम होगा that means it is either object और कैटेगरी, सही है। सो क्योंकि ये कैटेगरी है, कैटेगरी का मीन्स क्या है, ये स्ट्रिंग्स हैं बेसिकली, करेक्टर्स में लिखा हुआ डेटा है, तो इस वजह से इसे ऑब्जेक्ट कह रहा है ये, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गई कि ऑब्जेक्ट क्या होते हैं। अब हर डेटा टाइप की यहाँ पे आपको समझ आ गई कि कौन सा कॉलम किस डेटा टाइप का है। Again this is again a composition. Of course मैंने आपको बताया था कि कंपोजिशन सिर्फ कैटेगोरिकल डेटा की होती है, लेकिन this is composition of major data frame. हमारे होल डेटा फ्रेम की कंपोजिशन क्या है, कितने कॉलम्स हैं, कितनी रोज हैं, क्या डेटा टाइप है और किस तरीके से सारा सिनेरियो जो है वो चल रहा है। ठीक हो गया। बिल्कुल स्ट्रिंग्स आर ऑलवेज कैटेगरीज, लेकिन अगर वो नहीं कैटेगरीज होंगी देन वी विल सी, ठीक है, वी विल सी दैट। अच्छा जी, यहाँ तक आपको समझ आ गई। अब आप खुद समझें कि ये जो हमने काम किया है डी एफ इन्फो का, इसमें शेप वाला भी आ गया है और इसमें एक और कमांड भी आ गई है which is D F dot D types. ये ना Pakistan के अंदर एक इलाके का नाम भी है डी टाइप, तो मैंने वहाँ से याद किया हुआ है, फैसलाबाद के अंदर डी टाइप है, डी ग्राउंड पे होते हैं। डी टाइप्स का मतलब है डेटा टाइप्स। अब ये जो काम मैंने अब किया है ये वही चीज़ नहीं है जो हमने पीछे इन्फो में भी देख ली है, और इन्फो ने तो इसको और भी अच्छा डिफाइन करके बताया कितने कॉलम क्या है। So I think this is not necessary, लेकिन but sometimes you need to check only the data types which are object और बूलियन और categories, then you need this specific command.
ठीक है, अगर मैं यहाँ पे कहूँ print only the boolean columns, या मैं इसे कह देता हूँ हाँ बूलियन कॉलम्स, चेक करें, प्रिंट करेंगे D F dot select data type include is equal to boolean dot columns. So इस तरह की कमांड्स के लिए आपको यूज़ करना पड़ता है डी एफ की कमांड। ये अडल्ट मेल एंड अलोन जो हैं ये ऑब्जेक्ट डेटा टाइप है बेसिकली, लेकिन येस और नो के अंदर है, ज़ीरो वन, येस और नो, ट्रू और फॉल्स। सो तब आप इसको यूज़ करते हैं। लेकिन अभी के लिए मैं इसको रिमूव करता हूँ यहाँ से ताकि आप कॉम्प्लिकेशन की तरफ अभी ना जाएं, लेटर ऑन वी विल सी। ठीक है, डेटा टाइप्स यहाँ तक क्लियर हो गया जी कंपोजिशन में। अब अगला काम मैं करता हूँ, अगला काम ये है कि जी डेटा टाइप तो हमने देख लिया, अब हमने क्या करना है, कॉलम्स की कंपोजिशन देखते हैं। ठीक है, और मैं पहला काम जो करूँगा वैल्यू काउंट्स देखूंगा। वैल्यू काउंट कैसे, ये है डी एफ डॉट हेड, मैंने इसको यहीं पे ओपन कर लिया, इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। मैं चाहता हूँ मैं देखूँ कि सेक्स के अंदर मेल कितने हैं और फीमेल कितने हैं, जेंडर क्या है, कितने कितने लोग हैं। ठीक है, अब मज़े की बात बताऊँ आपको, मैं हर कमांड के स्टार्ट में डी एफ हेड वहीं पे लिखता हूँ एंड डी एफ के अंदर अब अगली चीज़ देखिएगा हमने क्या करना है, string sex dot value counts, ये कमांड है। मीन्स टू से यहाँ पे हमने डेटा फ्रेम उठाया, उसका स्पेसिफिक कॉलम यहीं पे सिलेक्ट किया जिसको हम बोलते हैं Pandas की सीरीज। समझ आई सीरीज का कॉन्सेप्ट समझ आया यहाँ पे? और उस सीरीज के अंदर वैल्यू काउंट्स हमने देखा। लेट्स रन दिस, ये रहा जी आपका डेटा। ये डी एफ हेड तब भी चलेगा जब आपके पास ये कॉलम नहीं होगा। सो मैं वहीं पे इसकी इन्फॉर्मेशन लेता हूँ, वहीं पे इसको देख लेता हूँ। अदरवाइज लोग क्या करते हैं, ऊपर जाके स्क्रॉल अप करते हैं, मतलब या तो आपको ऊपर जाके देखना पड़ेगा या नीचे। सो मैं यहीं पे देख लेता हूँ and this is how you can see, 577 males हैं एंड फीमेल्स आपके पास 314 हैं। ठीक हो गया, समझ आ गई बात की। अब आप सोच रहे होंगे कि यार ये जो हमने काम किया अब ये इसको इंटीजर बोल रहा है, ये इंटीजर तो नहीं है, लेकिन जो आपने यहाँ पे कोड रन किया ना, this is giving you integer value which is count. Count is always integer. 577, 314, इन दोनों को जमा करेंगे तो आपके पास टोटल वैल्यूज आ जाएंगी विच इज़ 891। ठीक है, यहाँ पर समझ आ गई बात की। अब ये है जी वैल्यू काउंट्स। अब मुझे एक बात बताएं, अगर मैंने 577 की परसेंटेज निकालनी है 891 में तो कैसे निकालूंगा, कोई बता सकता है?
कैसे निकालूंगा? पाँच सौ सतहत्तर डिवाइडेड बाय आठ सौ इक्यानवे, ऐसे करके मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, ऐसे ही है। अगर मैं इसको एक फॉर्मूले में लिखूं, find value count percentage for sex column, इसका सिंपल फार्मूला है। आपने क्या करना है, डी एफ के अंदर, ठीक है, डी एफ के अंदर वही चीज़ जो हमारे पास सेक्स है उसको हम लिखते हैं डॉट वैल्यू काउंट्स। अच्छा, परसेंटेज के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि टोटल नंबर ऑफ रोज कैसे फाइंड आउट करते हैं। टोटल नंबर ऑफ रोज कैसे फाइंड आउट करेंगे? क्या ये कमांड ठीक है? लेट्स सी, डी एफ का मैं लेंथ चेक करता हूँ, आठ सौ इक्यानवे। तो मैंने आपको बताया था जब when you are looking into two dimensional data frame, not array की बात नहीं हो रही यहाँ पे, यहाँ पे डेटा फ्रेम की बात हो रही है। सो ये Pandas का फंक्शन है that tells you the total number of rows, Pandas का function, and this is length, this tells you total number of rows. For example यहाँ पे मैं लिखता हूँ tells you total number of rows, ठीक है। अच्छा, ये भी आप कर सकते हैं, एक और फंक्शन है इसका, वो क्या है, एन रो, और ये आपके पास डी एफ की शेप ज़ीरो जो हमने स्टार्ट किया था, समझ आई? ये भी काम आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये ज़्यादा बेटर लगता है क्योंकि length is actually the length of data frame, कितना लंबा डेटा है, कॉलम्स हैं, कितना चौड़ा डेटा है, टू डायमेंशन है ना, लंबाई एंड चौड़ाई, सो उस तरीके से हम देखेंगे। अच्छा जी, ये मेरे पास वैल्यू काउंट्स आ गई हैं, इसको मैं क्या करूँगा, इन्हीं वैल्यू काउंट्स को divided by length multiplied by hundred, simple. समझ आई बात की? लेट मी सी हमारे पास क्या एरर आ रही है अब। सेक्स के अंदर वैल्यू काउंट है, it shouldn't be like that. हाँ ओके ओके, अब समझ आ गई, ठीक है। सो वैल्यू काउंट्स के आगे हमने ये लगाना था। अब हमारे पास क्या है, अगर आप गौर करें, हमने पहले वैल्यू काउंट लिए, ये वाले, ये वाले वैल्यू काउंट लिए, ठीक है, इनको डिवाइड किया लेंथ पे, तो हमारे पास फ्रैक्शंस आ जाती हैं। अगर मैं आपको यहाँ पे ब्रैक इसके बगैर दिखाऊं तो ये डिवीजन है, बेसिक अरिथमेटिक ऑपरेटर डिवाइडर, ये आ गया फ्रैक्शन, यानी कि एक में कितनी है, एक में पॉइंट सिक्स फोर है और हमें चाहिए percent per hundred, then I will multiply by hundred, simple, ये हंड्रेड में आ गई। लेकिन एक मसला नहीं है यहाँ पे, sixty four point seven five eight six nine eight something like that, इसको राउंड ऑफ भी तो करना है, कैसे करेंगे राउंड, कोई बता सकता है?
Round the percentage to two decimal points. आप राउंड का फंक्शन लगाएंगे और ये सारा फॉर्मूला ऐसे लिखेंगे, यहाँ से उठा के कॉपी पेस्ट, ठीक है। अब आपने देखा कि हमने कॉमा लगा के टू लिख देना है। राउंड का मतलब होता है कि जो भी फिगर आप दें, तो हमारी फिगर्स कैसे आ रही हैं इस फंक्शन के थ्रू, ये जो हमने लाइन लिखी है। जब हम कॉमा लगा के टू लिखेंगे that means we are having two decimal places, और ये ऑटोमेटिकली Pandas का फंक्शन ऑटोमेटिकली ये इसको राउंड अप कर देगा, ठीक है। And this is the way to find out percentages, ठीक है। और इसका फंक्शन का फॉर्मूला क्या है, यूजुअली इट्स एक्चुअली राउंड के अंदर आप अपना नंबर देते हैं, कॉमा, फिर डेसिमल प्लेसेस बताते हैं, समथिंग लाइक दिस, ये है इसका फॉर्मूला, ठीक है। सो हमारा नंबर क्या है, हमारे पास ये फंक्शन है which is actually checking multiple values, और वो सारी की सारी डिवाइड होगी। यहाँ तक क्लियर होगी जी बात कि नहीं हुई? ठीक है। अब ये वाला डेटा हमारे पास आ गया। अगर मैं चाहूँ मुझे इसकी नहीं, मुझे किसी और कैटेगरी की कंपोजिशंस देखनी है, दैट इज पी क्लास। लो पाजी, हमारे पास एक स्क्रिप्ट बन गया। You just need to change the series name. यहाँ पे हमारे पास द सेक्स, मैं इसको ऐसे उठाता हूँ इस स्क्रिप्ट को, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे पी क्लास लिख देता हूँ। पी क्लास के आगे फर्स्ट सेकंड थर्ड, चलो पी क्लास को छोड़ो, अकेली क्लास कर लो जहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है। तो अभी आपके पास एक अंदाज़ा नहीं आ गया कि फर्स्ट क्लास में कितने परसेंट लोग हैं, सेकंड में कितने परसेंट है, थर्ड में कितने परसेंट है। This is the composition of that specific series. आगे समझ बात, composition of that specific series, एक सीरीज की composition, univariate composition, one variable की कंपोजिशन। यहां तक समझ हो गया जी बात को? होपफुली आपको समझ आ गई होगी। अब इसको थोड़ा सा और आगे लेके चलते हैं, ठीक है। मैं चाहता हूं इसी चीज को sort the values in descending order. इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो बता सकता है? हमने यही फॉर्मूला पकड़ना है, इसके आगे सॉर्ट वैल्यूज लगा के असेंडिंग फॉल्स कर देना है। अब क्या होगा, जो हाईएस्ट है वो ऊपर आएगी, उससे कम नीचे, फिर उससे कम उससे नीचे। इसका बेस्ट तरीका भला क्या होता है, this is the wrong way, क्योंकि ऐसे कोड आपका ख़राब होगा। इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ and class counts is equal to, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसको करता हूँ क्लास अंडरस्कोर काउंट्स dot sort values and here we go, सही है। So this is much cleaner code, लेकिन लाइनें दो बन गई हैं। अगर आप एक लाइन में करना चाहें so you can say here exactly like sort values और उसको आप सॉर्ट कर दें इंडेक्सिंग में, ठीक है। सो ये ज़रूरी क्यों है? उसकी वजह यह है कि अगर आपके पास मल्टीपल वैल्यूज़ हों 10 से 15, तो आपका यहाँ पे देखना मुहाल हो जाएगा कि कौन सी सबसे ज़्यादा कौन सी सबसे कम है, ठीक है। अब यही काम अगर क्लास की बजाय मैं फॉर एग्जांपल डेक पे करता हूँ, ये देखें आया ना मसला। लेकिन अगर मैंने सॉर्ट ना किया होता तो ये सारा गड़बड़ हो जाना था। अब मुझे पता है कि सी डेक में 6.62% and somehow it goes forward, ठीक है। So this is how you can check the composition of one thing. अब मैंने यूनिवेरिएट की एग्जांपल दी, let's do a bivariate thing. कैसे? Find the value counts in percentage for class where हमने अब क्या करना है, एक काम करना है, और वो काम ये है कि हमने वैल्यू काउंट्स फाइंड आउट करनी है, लेकिन डेटा में से सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे जहाँ पे फीमेल्स हैं, यानी कि सिर्फ फीमेल की value counts in each class. हाँ जी, कोई इसमें बता सकता है कैसे करेंगे? ये कोड आपके सामने है, क्लास काउंट है हमारे पास, ये आ गया था क्लास काउंट ऐसे, तो हम कैसे करेंगे इसको फर्दर? ये डीएफ का क्लास चल रहा है, ज़रा सोचें कैसे हो सकता है ये। राउंड फंक्शन बिल्ट इन होता है बिल्कुल जी। चलिए मैं ट्राई एक करता हूँ, लेट्स सी कि हमारे पास फिर उसका आंसर आता है कि नहीं आता। हम क्या करेंगे, हमारे पास जो पहला काम है वो है डीएफ, ठीक है, ऐसे ही है। डीएफ के अंदर डीएफ लगा के हम उसके अंदर जहाँ पे सेक्स वाला कॉलम है is equal to is equal to, इसको हम फीमेल करते हैं, ऐसे ही है। ये डेटा बन गया। अब इस डेटा का आगे जो सेक्शन है, यानी कि जब ये डेटा बना, इसका हमने क्लास का कॉलम लिया और उसका वैल्यू काउंट ले लिया।
आप यही समझ लें कि मैं एक्स करता हूँ इसे, यहाँ पे लिखता हूँ D F underscore females only is equal to ये वाले सब सेक्शन। ठीक हो गया जी। अब मैंने यहाँ पे क्या किया है, इसी को डी एफ अंडरस्कोर फीमेल्स करके मैंने लगा दिया, सिंपल ये वाला काम किया, पहले सबसेट किया। लेकिन अगर मुझे सबसेट करना पड़े तो बजाय इसके दो लाइनों के मैं इसी के आगे ना लिख दूँ वो class counts of female. That's how it works. ये रहा जी class count of females only. This is called two variables का, जिसे हम बाईवेरिएट बोलते हैं, composition based on two variable composition. लेकिन अभी भी I am not feeling comfortable with that, क्योंकि अब मैंने मेल्स का करना है तो मैं सेपरेट करूँगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने मेल का यहाँ पे काउंट करना है तो मुझे सेपरेटली करना पड़ेगा। What if I can get one data frame जिसके अंदर मेल की भी और फीमेल की भी दोनों की कंपोजिशन इकट्ठी हो? Is it doable? हाँ जी, कोई बता सकता है? Let's see, we can use group by function, group by class, class four column. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, df group by, ठीक है, इसके आगे वो वाला फंक्शन यूज करेंगे। अब अक्सर औकात आपको ये लगता है कि यार हमें ग्रुप बाय फंक्शन नहीं आता, तो दो तरीके हैं। अब जिस चीज़ का ना पता हो फाइंड आउट कैसे करना है। ग्रुप बाय का आपको पता चल गया, दैट्स इट। अब क्योंकि इसकी डॉक्यूमेंटेशन में ग्रुप बाय का फंक्शन बताया हुआ है, so you can go directly to pandas documentation. ये है जी आपका गेटिंग स्टार्टेड, या यूज़र गाइड पे चले जाएं, यहाँ पे सर्च करें ग्रुप बाय, ये मेरे पास आ गया ग्रुप बाय। इसको हम देखते हैं and this is how you can use group by. Let's see, and data frame पे ग्रुप बाय हमने चलाना है, so I can go down. ये है जी, ये हमारे पास एक डेटा है, हमने ग्रुप बाय किया है एनिमल की बेस पे और उसका मीन ले लिया था। ठीक है, सो हमारे पास ऐसे भी ग्रुप बाय हो सकता है जिस पे आप स्टेटिस्टिकल कोई भी एनालिसिस कर सकते हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, फर्दर इसको डिफरेंट और ग्रुप बाय के तौर पे आप यूज़ कर सकते हैं, and then you can use this, but we will use this group by और हम चेक करेंगे किस तरीके से ये काम होता है। Let's see, I will try different techniques. Group by के आगे डी एफ हमने ग्रुप बाय किया है और जो हायरार्की बता रही है यहाँ पे कि आप फिर बाद में ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे बताएंगे कि क्या आपके पास चीज़ आ रही है। ठीक है, एनिमल है हमारे पास यहाँ पे एक सीरीज़, लेकिन हमारी जो सीरीज़ है that is I will just write here sex, और इसको हम करते हैं dot value counts length over D F. I know कि मैंने सेकंड पैराग्राफ नहीं लिखा, लेकिन अगर आप चेक करें हमारे पास अब हर एक कॉलम का फीमेल और मेल की बेस पे काउंट आ गया। समझ रही बात की? हमारा जो डेटा फ्रेम है अब दो बड़े ग्रुप्स में डिवाइड हो गया, फीमेल एंड मेल पे, और उनका काउंट जो है वो हमारे पास डिफरेंट किस्म के डेटा सेट के अंदर आ रहा है। ठीक है, I know this is different, जहाँ पे मेल होगा उसका डेटा सेपरेट हो गया और फीमेल जो है उसका सेपरेट हो गया। But if we want to use two groups, let's see, मैं यहाँ पे पंगा लेता हूँ एक, एंड उस पंगे को हम बोल देते हैं से for example class, and let's see error. Now we will try to fix it, accept it, run it, here we go. ठीक है, सो हमने क्या किया है, ग्रुप बाय का फंक्शन लगा के जिन दो कॉलम्स को करना है, जब हमने एक किया तो सभी डेटा सेट आ गए थे हमारे पास, जब हमने दो किए हैं तो एक की बेस पे दूसरे का हमारे पास जो साइज है वो आ रहा है। Now we need to night write, uh, write the size. Size क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि वैल्यू काउंट हमेशा पूरे डेटा फ्रेम्स की होती है। साइज का मतलब है कि इन दोनों की बेस पे साइज ऑफ सैंपल क्या है, या साइज ऑफ डेटा क्या है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप चेक कीजिएगा, जो आउटपुट है हमारे पास दैट इज फीमेल के ग्रुप के अंदर फर्स्ट क्लास में ये है परसेंटेज, सेकंड क्लास में ये परसेंटेज है, थर्ड में ये है। मेल के ग्रुप में फर्स्ट क्लास में ये परसेंटेज है, सेकंड में ये है एंड थर्ड में ये वाली है। ठीक है, हमारे पास साइज ऑफ द डेटा आ गया। अब इसको आप फर्दर राउंड ऑफ भी कर सकते हैं। अगेन वही चीज़ है, मैं यहाँ पे राउंड की कमांड लगाता हूँ एंड इस सारे को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ and here we go to and here we go like this. ठीक है, और इसको यहाँ से सॉर्ट करने की भी कोशिश करते हैं, dot sort values ascending false, ये हमारे पास सॉर्ट हो गई। अब आपको समझ लग जाएगा कि क्या हो रहा है यहाँ पे। मेल जो हैं वो सबसे ज़्यादा हैं थर्ड क्लास के अंदर, जो टोटली सबसे ज़्यादा परसेंटेज है लड़कियों और लड़कों दोनों में। फीमेल जो हैं वो थर्ड क्लास के अंदर 16.16% है, and which is the highest second number. And of course किसी भी एक शिप के अंदर थर्ड क्लास में ज़्यादा ये वाम होती है। फिर आ जाते हैं मेल फर्स्ट क्लास में एंड सेकंड क्लास में ज़्यादा है, फिर फीमेल फर्स्ट एंड सेकंड में ज़्यादा है। And this is the total count sorted based on the each जो ग्रुप है उनका कंबाइंड फार्मूला। ठीक है, अब अगर आप चाहते हैं कि ग्रुप बाय फंक्शन को फर्दर आप यूज़ करें, सो हम यहाँ पे यही वाली चीज़ दोबारा लिखते हैं और यहाँ पे मेल फीमेल को हम डिवाइड करते हैं। लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर मैं एज में करूँ, अब यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास, जो 25 साल के मेल हैं उनकी कितनी एज है, 28 साल के, so on so on so forth. ये जो डॉट डॉट है ना, इसका मतलब है कि इससे आगे भी वैल्यूज़ हैं that you can actually see if you expand this output. ठीक है, आप यहाँ पे न्यूमेरिकल कॉलम भी लिख सकते हैं, कैटेगोरिकल भी। अब मैं एक और यहाँ पे लिखता हूँ जिसको मैं कहता हूँ इम्बार्क, कॉलम के नाम है इम्बार्क, इम्बार्क्ड होगा, यस इम्बार्क्ड। तो यहाँ पे मेरे पास सॉर्टेड वैल्यू आ गई, मेल फीमेल मेल फीमेल। लेकिन सॉर्ट जो है ना वो अक्सर औकात काम ख़राब कर देते हैं, तो मैं इसे निकाल देता हूँ। अब मेरे पास मेल फीमेल मेल फीमेल इस तरीके से आ गया। ठीक है, सो ग्रुप बाय का मतलब ये है कि आप दो कॉलम्स का बताते हैं, पेरेंथेसिस से स्टार्ट करके दो कॉलम्स को स्क्वायर ब्रैकेट्स में लिखते हैं and then you can see the group by function. और इसकी बेस पे आपके पास काउंट भी आ जाता है, इसकी बेस पे आप कुछ भी कर सकते हैं। ठीक है, कुछ भी मीन्स कुछ भी। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे साइज़ इनका देखा है, साइज़ का मतलब है कि इन दोनों में कितने कितने परसेंट ऑफ वैल्यूज़ हैं। ठीक है, यहाँ पे वैल्यू काउंट का फंक्शन चेंज हो जाएगा। दूसरी चीज़ ये होगी यहाँ पे अगर आप मीन करना चाहते हैं तो आपका एवरेज भी आ जाएगी अगर सेकंड कॉलम आपका एज है। ठीक है, so group by function multiple statistical value के साथ हम यूज़ करते हैं and this will tell us again the composition of our data. ठीक है, कंपोजिशन क्लियर हुई जी, किस तरीके से हम देख सकते हैं, दो की भी, तीन की भी आप कर सकते हैं, चार की भी कर सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे कॉमा लगा के यहाँ पे लिखता हूँ से for example class, let's see हमारे पास क्या होता है। ये ले डबल ग्रुप हो गया, फीमेल सी क्यू एस मेल, क्योंकि सेकंड बाद में आ रहा है तो हायरार्की मेंटेन रहेगी। यहाँ से दूसरा इम्बार्क्ड है, अगर मैं इम्बार्क्ड को एक्स करके तीसरे ग्रुप की कैटेगरी में ले जाता हूँ तो हायरार्की क्या कहेगी, पहले फीमेल मेल होगा, फिर क्लास की कैटेगरीज होंगी, फिर इम्बार्क्ड की होंगी, something like this. Every next element actually जो होता है वो नेस्टेड है between the other ones. Nested का मतलब ऑफ कोर्स अभी शहीर भाई ने भी ये कमेंट किया, प्रीवियस क्लास के अंदर वो नेस्टेड होगा। ठीक है, so you need to be very careful when you are writing these groups. और ये एंडलेस ग्रुप्स आप लिख सकते हैं बेस्ड ऑन कोडिंग, एंडलेस जा सकते हैं। अब अगर मैं एंड पे, सॉरी, अगर मैं इसके एंड पे यहाँ पे, अ, से फॉर एग्जांपल फेयर को भी कर देता हूँ, फेयर का कॉलम लिख देता हूँ, which actually doesn't make sense, लेकिन जस्ट टू शो यू। अब हमारे पास male, uh, female first class C fare कितना है और कितने परसेंट लोगों ने ये फेयर दिया है। ठीक है, लड़की हो फर्स्ट क्लास में हो, सी जो है वहाँ से इम्बार्क की है, किराया इतना दिया, कितने परसेंट लोग हैं वो। So this is how you can check the percentage. 56% है। थर्ड क्लास में मेल जो है उन्होंने 39 यूरो या पाउंड किराया दिया था। So this is how you can make sense out of it कि सबसे ज़्यादा किराया किसने दिया, कितने लोगों ने दिया, सबसे कम किसने दिया। अब यहाँ पे क्योंकि मैंने इसको सॉर्ट किया है, I can use sort value function here at the end. मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, डॉट सॉर्ट।
वैल्यूज़, कंट्रोल एंटर, यहाँ पे चेक कीजिएगा। अब मेरे पास क्या आया, यहाँ पे अगर आप चेक करें सबसे ज़्यादा जो हमारे पास 4.6% ऑफ द पीपल पेड सिर्फ और सिर्फ 8 यूरो या पाउंड। फिर दूसरे जो हाईएस्ट हैं वो यही हैं, तीसरा, चौथा, पांचवा। ऑफ कोर्स न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं तो काफ़ी चेंज भी होगी, ठीक है जी। समझ आ गई बात कि किस तरीके से हम सॉर्ट आउट करते हैं। एंड आई वुड रिकमेंड कि आप जब तक इसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे एंड, um, तब तक आपको समझ नहीं आएगी कि यहाँ पे चल क्या रहा है। सो इस वजह से it's better to practice when you, uh, finish this class, but for now just look at this and this. ये हमारे पास होगी जी कंपोजिशन। कंपोजिशन हमेशा डिपेंड करती है कि आप किस तरीके से अपने जो, अ, साइज़ है उसको देख सकते हैं। अब चलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ। Of course there are many things to do in composition, मैं सिर्फ एग्जांपल दिखा रहा हूँ कि कैसे आप देख सकते हैं, राइट। अब चलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ। डिस्ट्रीब्यूशन क्या कहती है कि डेटा आपका कैसा दिखता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे डी एफ के अंदर एज जो है इस डेटा को डॉट डिस्क्राइब लिखता हूँ, तो ये मुझे बता रहा है कि इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी है, मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है, which is statistical term we will learn इंशाल्लाह, इसकी एवरेज कितनी है, काउंट कितने लोगों की एज बताई गई है, ये सारी वैल्यूज़ आप देख सकते हैं सिर्फ डिस्क्राइब के फंक्शन से। एंड दिस डिस्क्राइब का फंक्शन वर्क्स लाइक दिस। अगर आप न्यूमेरिक कॉलम पे लगाते हैं तो आपके पास ये वाले फंक्शंस जो आउटपुट आती है। अगर आप इसी को कैटेगोरिकल कॉलम पे लगाते हैं then you have this function, ठीक है। एंड दिस इज एक्चुअली क्या है, ये कंपोजिशन है। So we can say here D F के अंदर sex dot describe and it will give you this kind of count. यहाँ पे हम लगाएंगे तो ये न्यूमेरिक कॉलम की होगी, फॉर एग्जांपल एज या फेयर की, ठीक है। ये हमारे पास हो गया एज एंड फेयर की। अच्छा, अगर मैं simply D F dot describe लगा देता हूँ पूरे डेटा फ्रेम पे, ये लें जनाब, आपके जितने कॉलम न्यूमेरिक है ना उनके ऊपर सारी स्टेटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन आ गई यहाँ पे। अब आप चेक करें, पी क्लास न्यूमेरिक थोड़ी ना है लेकिन इंटीजर है, 1 2 3। हम इसको न्यूमेरिक नहीं कंसीडर करते, क्यों? क्योंकि क्लास 1 को 1 कहा गया है, क्लास 2 को 2 कहा गया है, क्लास 3 को 3 कहा गया है। This is not a number, originally numbers नहीं है, just to depict they use number, ठीक है। इसी तरह number of sibling and spouse, parent children and fare, this is how it goes. लेकिन पी क्लास पे थोड़ा सा हमें मसला है and we will see in advance EDA कि किस तरीके से इसे डील किया जाता है। So this is first thing. Second thing is, जब आप किसी की डिस्ट्रीब्यूशन चेक करते हैं, डी एफ के अंदर एज को अब अगर मैं इसको फॉर एग्जांपल यहाँ पे प्लॉट करके काइंड इसकी हिस्टोग्राम रख देता हूँ, then probably it will plot this kind of plot, and this is called histogram. This shows कि ज़ीरो से दस साल के बच्चे हैं वो कितने हैं। लेफ्ट साइड पे फ्रीक्वेंसी यानी कि नंबर, एंड एक्स एक्सिस पे आपके पास उनकी बिन्स यानी कि ज़ीरो से दस की रेंज में कितने बच्चे हैं, दस से बीस की रेंज में कितने लोग हैं, बीस से तीस साल की रेंज में कितने लोग हैं, तीस से चालीस साल की रेंज में कितने लोग हैं। लेफ्ट साइड पे आपके पास नंबर आ रहा है, ये बिन्स हैं, ये नंबर्स हैं, and this shows how the data is distributed. ये है डेटा डिस्ट्रीब्यूशन, और हिस्टोग्राम के थ्रू आप पता लगा सकते हैं। और ये सिर्फ किस पे होता है, न्यूमेरिक कॉलम पे। अच्छा, आप सोच रहे होंगे नहीं जी न्यूमेरिक पे नहीं होता, तो भाई सही है, कैटेगोरिकल लगा के देख लेते हैं। हेलो, सही है, सिर्फ वही ना, मतलब चेक कर लें आप। यह है एज का हिस्टोग्राम। अगर मैं यहीं पे फेयर का बनाऊं, that will be something like D F के अंदर fare and then dot plot and hist. ये बेसिकली Pandas का फंक्शन है, ये चेक करें। अब आपको भी पता है जब भी कहीं पे किसी एयरलाइन की बात होती है, सो जो लोग ऑन एन एवरेज किराया देते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, यानी कि ज़ीरो से सत्तर या पचास तक सात सौ लोगों ने किराया दिया है तकरीबन, ठीक है। बाकी जिसने हाईएस्ट दिया वो सिर्फ एक दो लोग हैं, पाँच सौ के करीब जिन्होंने दिया है, एंड ऑफ कोर्स वो फर्स्ट क्लास में होंगे। आपको भी समझ आती है कि जिसने पाँच सौ यूरो दिया है और एक साइड पे सिर्फ और सिर्फ पचास यूरो हैं, तो डिपेंड तो करता है ना। और कुछ लोग सेकंड क्लास में हैं, वो यहाँ पे हैं और यहाँ पे हैं, ठीक है। कुछ लोगों की ईद लग गई है, वो बिल्कुल ज़ीरो कुछ पैसे दिए, कईयों ने दिया ही नहीं है किराया। जिन्होंने किराया नहीं दिया वो कौन लोग हो सकते हैं ज़ीरो पे, किनका किराया नहीं लगता और वो फ्री में ट्रैवल करते हैं। <laughs> बच्चे, छोटे बच्चे हो गया वो वाले बच्चे। ऑफ कोर्स बाकी लोग ऐसे होते हैं जो स्टाफ के होते हैं, वो भी उनका भी किराया नहीं लगता, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो लोग पायलट शायलट होते हैं तो उनका भी नहीं लगता, ठीक है। सो वो लोग जो बेसिकली उसकी मैनेजमेंट टीम होती है, वो भी तो इंसान थे ना टाइटैनिक में, so those people are also there. यहाँ तक समझ आ गई किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन देखी जाती है। And there are several kind of distributions. अगर मैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आपको दिखाऊं, डिस्ट्रीब्यूशंस दिखाऊं, so there are multiple types of distribution. ये एक आर्टिकल है मीडियम पे, and of course I knew it, ਜਿਹੜੇ पे वाल ला दिंदे ने ना, दैट्स बैड।
ऑफ कोर्स इस पे हमारा लेक्चर भी होगा अच्छा खासा, so you don't need to worry about that. मैं सिर्फ आपको एक फिगर दिखाना चाहता हूँ। नहीं भाई तू भी नहीं अच्छा। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक जो फिगर है, अगर आप इसको गौर करें, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ और यहीं पे आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ज़्यादा ही जूम इन हो गया। अगर आपकी कुछ इस तरीके से बेल शेप बने, this is called normal distribution, ठीक है। और यूजुअली ये डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके से होती है, ये वाली bell shape, not this one, ये वाली, इसको कहते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। एक आप, आपकी होती है बिल्कुल यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, फिर आपके पास आती है बाई मॉडल, फिर आपके पास एक और होती है left skewed, skewed and right skewed. और ये स्टेटिस्टिकल टर्मिनोलॉजीज हैं जो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं आपको सिखाने वाला हूँ। जस्ट टू टेल यू कि डेटा डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशंस में आता है। जैसे ये वाली डिस्ट्रीब्यूशन आप देखें, ऐसे इसकी कर्व बन रही है और यहाँ से पिचकी हुई है, यानी कि इसकी राइट साइड पिचकी है, लेफ्ट साइड इज फाइन, तो इसको बोलते हैं राइट स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन। तो इस तरीके से हम डिफरेंट किस्म के जो नेम्स हैं वो देखेंगे। अब जो है इसके अंदर एक और चीज़ मैं देखता हूँ, एज की डिस्ट्रीब्यूशन चेक करते हैं, ठीक है। एज डिस्ट्रीब्यूशन, एज की डिस्ट्रीब्यूशन हम चेक करते हैं यहाँ पे, और इक्वल टू डी एफ के अंदर एज, ठीक है, और dot just one minute, describe. अब देखें हमने, and this should go down, this should go up, ये यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक है। हमने यहाँ पे देखा कि हमारे पास ये वाला जो फॉर्मूला है ये तो हमें बता रहा है कि किस तरीके से एज डिस्ट्रीब्यूटेड है प्लॉट करने के बाद, लेकिन यहाँ पे जो हमें बात पता चल रही है वो है 80 मैक्सिमम वैल्यू है, 80 साल से ऊपर बंदा था ही नहीं पूरी क्रू में, और मिनिमम क्या है 0.42, यानी कि तकरीबन कोई 5 से 6 माह का बच्चा। And that's what you can see here, 0.42 से लेके, ये 0 से नहीं स्टार्ट हो रही, 0.42 से 80 साल तक है, ठीक है। So this is the first distribution. Second one, on an average उनतीस इशारिया छः सौ निन्यानवे या उनतीस इशारिया सात साल का बंदा सबसे ज़्यादा था, यानी कि centre of this data is क्या है उनतीस इशारिया सात, यानी कि ऑन एन एवरेज अगर मैं पूछूं सबसे ज़्यादा लोग कहाँ कितनी एज के थे, उनतीस इशारिया सात सालों के, ठीक है। अगर मैं बिल्कुल सेंटर देखूं दैट इज़ दिस वन अट्ठाईस, which is fifty percent of the data.
28 का मतलब ये है कि अगर डेटा को दो हिस्सों में डिवाइड किया जाए लेफ्ट एंड राइट साइड पे, तो तराजू अगर बिल्कुल सेंटर में आए, that is 28 years old, right. So describe के फंक्शन को हम ऐसे पढ़ते हैं। And then we have standard deviation, this is different thing जो स्टैट में हम देखेंगे। काउंट का मतलब है कि सिर्फ 714 लोगों की एज नोन है, ये पिछले लेक्चर में भी हमने देखा था। So this is how you can see कि आपके डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे जो है वो चल रही है, ठीक है। अब एक और चीज़ हम यहाँ पे देख सकते हैं, स्क्यूनेस। और स्क्यूनेस क्या होती है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। डी एफ के आगे एज डॉट स्क्यू, स्क्यू वाला फंक्शन हमें क्या बताता है कि ये जो वैल्यू है ये बेसिकली हमें बताती है कि डेटा कितना पिचका हुआ है। एज का मैंने आपको बताया, एज का डेटा जो है वो स्क्यूड नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है, सेंटर में आ रहा है और सारा कुछ डिवीजन है। लेकिन फेयर का डेटा जो है राइट साइड से पिचका हुआ है, ऐसे ही है। अब देखिएगा इसकी वैल्यू आई है 0.38। ये स्टेटिस्टिकल टर्मिनोलॉजीज है, later on I will teach you कि क्या इससे मतलब है, लेकिन सिर्फ देखिएगा आपको जो मेजर फ़र्क नज़र आएगा। यहाँ पे वैल्यू है 4.78, यहाँ पे है 0.38, क्योंकि ये डेटा राइट स्क्यूड है, ये डेटा ऐसे ऊपर से आ रहा है और यहाँ से ऐसे पिचका हुआ है, दैट इज़ वाई इसकी स्क्यूनेस की वैल्यू ज़्यादा है, यानी कि ये ज़्यादा पिचका हुआ है, ठीक है। सो ये भी एक, अ, फॉर्मूला होता है डिस्ट्रीब्यूशन को चेक करने का, and there are many others, ठीक है। So this is how you can see distribution. अब चलते हैं कंपैरिजन पे। कंपैरिजन क्या होता है, जब आप दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं, और कंपेयर करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ डी एफ के अंदर जो हमारा डेटा है इसको मैं करता हूँ ग्रुप बाय। ग्रुप बाय करने के बाद मैं सिंपली क्या करता हूँ, यहाँ पे दो चीज़ों की बेस पे इसे ग्रुप बाय करता हूँ। पहली हमारी होगी क्लास, ठीक है, बल्कि इसको ऐसे कर लेते हैं, क्लास की बेस पे डेटा को ग्रुप बाय करते हैं, ठीक है, और क्लास की बेस पे चेक करते हैं कितने लोग सर्वाइव्ड किए हैं ऑन एन एवरेज। कंपैरिजन हम क्या कर रहे हैं, यू विल सी नाउ। ये हमारे पास डेटा है, ये हमें ये बता रहा है कि क्लास की बेस पे जो सर्वाइवल रेट है ऑन एन एवरेज कितना था। कुछ समझ आई बात की कि जो लोग फर्स्ट क्लास में थे उनका सर्वाइवल रेट कितना है, सेकंड क्लास का कितना है एंड थर्ड का कितना है। सर्वाइवल रेट क्या होता है कि कितने परसेंट लोग जो हैं उन क्लासेस में से बचे हैं। अब आपको भी पता है जो लोग फर्स्ट क्लास में जाते हैं उनका क्या बेनिफिट होता है कि जब भी कोई अंगहानी सूरत हाल हो, नागहानी, अंगहानी नहीं, नागहानी सूरत हाल हो, तो उनको पहले वो सर्वाइवल में लेके जाते हैं क्योंकि उन्होंने किराया अच्छा दिया होता है। और दूसरी बात, अगर जहाज़ अल्लाह ना करे क्रैश हो जाए या कोई मसला बने तो ऑटोमेटिकली वो बैठे फ्रंट पे होते हैं तो खुद ही उतर जाते हैं जल्दी, तो उनको कुछ पर्क्स होते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे भी वही सीन है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। अब यहाँ पे मैं आपसे एक और बात पूछता हूँ, बड़ी गौर से देखिएगा।
समझ आई बात की? इससे क्या हम इंटरप्रेट कर सकते हैं? बहुत आसान है। चिल्ड्रन का सर्वाइवल रेट सबसे ज़्यादा होता है। क्यों? औरतें और बच्चे, कहीं पे जंग हो जाए, कोई मसला हो जाए, औरतें और बच्चे जो हैं उनको प्रेफर किया जाता है जल्दी बचाने के लिए। क्यों? उसकी वजह है बच्चों को औरतों ने संभालना था, दूसरा नस्ल चलनी होती है, there are many other things जो लिटरली डिफरेंट रूल्स के अंदर बताई गई हैं। इसी वजह से अगर आप गौर करें, बच्चे जो हैं 59% वो बच गए, वुमेन जो है 75% उनका सर्वाइवल रेट है, मर्द बेचारे हम जैसे जो हैं वो सिर्फ point one six, sixteen percent survival rate था टाइटैनिक में। समझ आई बात की? वो बेचारा पूरा बर्फ़ ही बन गया सी, जो जिन्होंने टाइटैनिक मूवी देखी है उनको पता है। So this is how you see the comparison. अच्छा चलें, हाँ जी, मैं यहाँ पे मेल फीमेल लिखने लगा हूँ, मुझे बता सकता है फीमेल का रेट ज़्यादा है कि मेल का बचने का रेट ज़्यादा है, survival rate irrespective of the class? Female का कितना ड्रास्टिक डिफरेंस है, 74% एंड 18%। ऑफ कोर्स मैंने इसको 100 से मल्टीप्लाई नहीं किया तो इस वजह से 1 की फ्रैक्शन आ रही है, लेकिन माइंडफुली अगर आप 100 से मल्टीप्लाई करेंगे you will see the percentage. 75% females का सर्वाइवल रेट है। And this is what you do in exploratory data analysis when you teach people कि अच्छा भाई क्या डेटा आउटपुट बता रहा है। अब ये चीज़ें लोगों को नहीं पता, जिन्होंने एनालिसिस किया उन्हें पता होगा कि कितने परसेंट फीमेल्स बचे, कितने परसेंट मेल्स बचे। समझ आ गई बात की यहाँ पे? इसको बोला जाता है सर्वाइवल रेट बाय जेंडर। और अगर आप चाहें सर्वाइवल रेट बाय क्लास भी देख सकते हैं। तो मैं इसको लिखता हूँ सर्वाइवल रेट बाय जेंडर, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ग्रुप बाय के बजाय सिर्फ सर्वाइव्ड का मीन ले लूँ तो ये कोई भी यहाँ पे, सॉरी, सो ये हमें 38 बता रहा है, यानी कि overall survival rate was 38% on an average overall. जैसे मैंने यहाँ से ग्रुप बाय करना स्टार्ट किया तो उस एक कॉलम की बेस पे डेटा आ गया, सही है। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, हम अगर इसको कॉमा मैं यहाँ पे लिखता हूँ से for example who, let's see, I am just taking kind of risk here. अब आपको पता चल गया होगा फीमेल चाइल्ड का 65% रेट था बचने का, मेल चिल्ड्रन का 52%, विमेन का 75 एंड मेल मैन का 16%। So you can even group by on second level, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक और काम करने लगा हूँ, I am going to write here class.
हाँ जी, फर्स्ट क्लास में बच्चों की तादाद बचने की कितनी थी वो देखेंगे। Female child in first class 66%, male child in first class 100%। अब हो सकता है वो सिर्फ हो ही दो तीन, ये भी तो देखना है ना हमने उनका काउंट भी। So everything goes to side by side. फिर चलते हैं जी आगे। फीमेल सेकंड क्लास में 100%, मेल सेकंड क्लास में 100%। ऑफ कोर्स उनका रेट जो है वो बहुत कम होगा। फीमेल थर्ड क्लास में चिल्ड्रन की बात हो रही है 53%, मेल थर्ड क्लास में 32%, सही है। फिर फीमेल विमेन है फर्स्ट क्लास में 97%, मेल मैन फर्स्ट क्लास में 35%, मतलब किराया दे के भी बेचारे 35% ही हैं, समझ रहे बात को। So these kind of comparisons you do inside your DataAnalysis task, ठीक है। अब इसको हम देखते हैं, से फॉर एग्जांपल डी एफ के अंदर D F group by sex dot नहीं सर्वाइव्ड मीन और डॉट प्लॉट काइंड बार। ले जनाब, अब बार प्लॉट से देख भी सकते हैं कि कौन कितना बचा है। आगे समझ कि नहीं आई? इजी पीजी है ना। चलें एक और ट्राई करते हैं। यहाँ पे इसको ब्रैकेट्स में ऐसे लगाते हैं, comma class no who, I am just trying to make some kind of plots. ये लें, चार कैटेगरीज आ गई। You can even create nicer plots later on, लेकिन सिर्फ आपको समझाने के लिए कि क्या चल क्या रहा है। अगर मैं यहाँ पे हु लिख दूँ, मुझे कोई बताएगा कि अब ये हमारे पास चाइल्ड मैन एंड वुमेन आ गया, ठीक है। काइंड आ गई इसकी बार। अगर मैं चाहूँ तो इसको टाइटल भी दे सकता हूँ, सर्वाइवल प्लॉट रेट प्लॉट, ठीक है। ये प्लॉट का टाइटल आ गया। Even you can also add some kind of other things. For example मैं यहाँ पे कलर ऐड कर देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ हु की बेस पे। लेट्स सी, नहीं ये नहीं चलना यहाँ पे, आई वाज एक्सपेक्टिंग दैट, ठीक है। सर्वाइवल रेट बन गया। Of course I will teach you more data visualization, लेकिन अभी अभी के लिए इतना आप इसको माइंड में रखिएगा। This was all about comparison. समझ आ गई कंपैरिजन कैसे होता है? ये सस्ता, easy and good to go वाला कंपैरिजन था। स्टेटिस्टिकल कंपैरिजन और होगा, यानी कि हम स्टैट की बेस पे बताएंगे कि चिल्ड्रन एंड वुमेन में सिग्निफिकेंट कितना डिफरेंस है, that will come later on. अब चलते हैं जी थर्ड से आगे फोर्थ पे, दैट इज रिलेशनशिप। एंड बहुत ही आसान है यार, D F dot core इसको आप बनाते हैं, ठीक है, ये आपको क्या करता है, आपका कोरिलेशन मैट्रिक्स दे देता है, something like this. Let me see, something like this क्यों नहीं चला, स्ट्रिंग फ्लोट में कन्वर्ट नहीं हो सकती, that's what I knew. So हमने क्या करना है इसको, अच्छा, create a correlation matrix only on numeric, only on, uh, int and float data from df, ठीक है। कोरिलेशन मैट्रिक्स सिर्फ और सिर्फ हमारा जो बनेगा वो बनेगा उन कॉलम्स पे जो न्यूमेरिक डेटा सेट्स हैं, ठीक है, और उसके लिए आपको उनको फिल्टर आउट पहले करना पड़ेगा। सेकंड चीज़ ये है कि अगर आप D F dot, let me see, अगर प्लॉट डायरेक्टली बनता है, kind scatter F age and उसका बना लेते हैं प्लॉट, तो ये आपका एक कोरिलेशन बन रहा है, ठीक है। और कोरिलेशन क्या होता है कि आप दोनों पे न्यूमेरिक वैल्यूज़ रख के चेक करें कि इनमें से लाइन कैसे गुजर रही है या इनका ट्रेंड क्या बन रहा है, एज और फेयर का ये वाला ट्रेंड बन रहा है, ठीक है। क्या ट्रेंड है, ये सबसे ज़्यादा वाले लोग हैं, ये कम वाले लोग हैं, and this is how you can see. लेकिन जो हमने काम करना है, कोरिलेशन मैट्रिक्स बनाना है, वो ऐसे बनाना है, डी एफ के अंदर हमारे पास जो न्यूमेरिक कॉलम है एज फेयर, इन दोनों का हम बनाते हैं एंड इसको रन करते हैं, ये हमारे पास कोरिलेशन मैट्रिक्स आ गया। और ये क्या शो करता है मैं अभी आपको समझाता हूँ। कोरिलेशन मैट्रिक्स ये कहता है जब एज आपकी बढ़ रही है ना तो किराया कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है, एक के बढ़ने से दूसरी बढ़ रही है चीज़ या कम हो रही है, फेयर के बढ़ने से दूसरी चीज़ कम हो रही है कि बढ़ बढ़ रही है, ठीक है। इसकी एक सादा एग्जाम्पल ये है, जब आप कोरिलेशन मैट्रिक की बात करते हैं तो अगर आपका कोरिलेशन, ये बेसिकली एक स्टैटिस्टिकल टेस्ट है जो पियर्सन कोरिलेशन के थ्रू होता है, अगर आपका कोरिलेशन वन है, अगर ये वैल्यू जो यहाँ पे कोरिलेशन मैट्रिक की वन है, वन का मतलब है हाई, हाईली पॉजिटिव कोरिलेशन है, यानी कि एक के बढ़ने से दूसरा हाईली इंक्रीज कर रहा है सेम उसी स्पीड से जिस स्पीड से पहले वाला इंक्रीज कर। अगर एक की बेस पे दूसरे का कोरिलेशन माइनस में आ जाए, यानी कि माइनस वन आ जाए, दैट मीन्स कि एक के बढ़ने से दूसरा नेगेटिव डायरेक्शन में कम हो रहा है, यानी कि कम हो रहा है, ठीक है। और अगर जीरो आ जाए इसका मतलब है एक के बढ़ने से दूसरे में कोई फर्क नहीं पै रहा, zero minus one and plus one, ठीक है। ये चीज़ क्लियर है, zero minus one and plus one कैसे काम करता है। अब मैं आपको इसको लिटरल, अ, चीज़ों के अंदर समझाता हूँ। लेट मी सी।
ये है जी हमारे पास एक X axis and Y axis, यहाँ पे आ गई age, sorry for my hand writing, यहाँ पे आ गया फेयर, ठीक है, क्योंकि मैं माउस के साथ लिख रहा हूँ। अगर इन दोनों को हम प्लॉट करें तो हमारे पास कुछ इस तरीके से अगर लाइनें आएँ, ठीक है। अब जब लाइनें आ रही हैं, जब मैं इन लाइनों को जोड़ता हूँ, इन इन पॉइंट्स को, सॉरी मैं ऐसे जोड़ता हूँ, ऐसे इनमें से एक लाइन गुजारता हूँ, तो इसका मतलब क्या हुआ, जब एज बढ़ रही है फेयर भी बढ़ रहा है। अगर आप गौर करें एज के बढ़ने से फेयर बढ़ रहा है। अगर मैं इसी चीज़ को दोबारा से ड्रॉ करूं और कुछ इस तरीके से हमारे पास पॉइंट्स आएँ, तो हम क्या करते हैं, चेक करते हैं और इसमें लाइन ड्रॉ करते हैं। अब क्या है कि जब एज बढ़ रही है फेयर कम हो रहा है, या फेयर जब बढ़ रहा है एज कम हो रही है, बोथ आर राइट। ये है पॉजिटिव वन अगर हाईली हो, यानी कि ये ज़ीरो से पॉजिटिव वन है, और ये है ज़ीरो से नेगेटिव वन की तरफ, ठीक है। फिर एक तीसरी कंडीशन आती है, वो क्या है कि एक के बढ़ने से दूसरे को फर्क ही नहीं पड़ रहा, दैट इज ज़ीरो, सही है। अब ये तीन कंडीशंस आपको समझ आ गई, एक के बढ़ने से दूसरे को फर्क पड़ रहा है, एक के बढ़ने से दूसरे को फर्क नहीं पड़ रहा, और एक के बढ़ने से दूसरा कम हो रहा है। इसको मैथमेटिकली अगर हम लिखें तो इसको बोलते हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इसको बोलते हैं one over directly proportional which is inversely proportional, sorry ये होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है, वन ओवर, और ये होता है कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है, इसका प्रोपोर्शनैलिटी जो है वो जीरो में आ जाती है, right, not inversely not directly, इसका आंसर जीरो होगा, राइट। सो अब ये वाला जो पॉइंट है, ये जो वैल्यूज हैं, दीज आर एक्चुअली पियर्सन्स या स्पीयरमैन कोरिलेशन की फाइनल वैल्यू। पियर्सन्स आर, इसको आर बोला जाता है, यानी कि कोरिलेशन कोएफिशिएंट है ये, ठीक है। कैसे कैलकुलेट होता है, हमने सिर्फ Pandas में करना है, मैथमेटिकली देखने की ज़रूरत नहीं है। और ये कोरिलेशन कोएफिशिएंट कुछ इस तरीके से नंबर स्केल पे आप देख सकते हैं, ये है ज़ीरो, यहाँ पे होती है माइनस की वैल्यूज, आपको बताया था मैंने, यहाँ पे होती है पॉजिटिव वैल्यू, ठीक है। ये है वन, ये है माइनस वन, इससे नीचे नहीं जाता, ये इसकी रेंज है बस, ठीक है। ये होता है आर, पियर्सन आर होता है या स्पीयरमैन आर होता है, जो भी आप टेस्ट यूज कर लें। अब अगर ये वैल्यू माइनस में है, इसका मतलब है this is actually inversely proportional, जो एक वेरिएबल है वो दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि इसकी डायग्राम ऐसे बनेगी।
अगर यही वैल्यू पॉजिटिव में है दैट मींस एक के बढ़ने से दूसरा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रहा है। ये बेसिकली साइन होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का, इसको अगर किसी को नहीं पता, मेरे ख्याल से इसको अल्फा बोलते हैं, I don't really remember at the moment, लेकिन ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और इसका ग्राफ इस तरीके से होता है, ज़ीरो से दोनों बढ़ रहे होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब बात आती है कि हम कब कहेंगे कि हाईली नेगेटिव कोरिलेशन है या पॉजिटिव। इसको बोलते हैं पॉजिटिव कोरिलेशन, पॉजिटिव कोरिलेशन, इसको बोलते हैं नेगेटिव कोरिलेशन, ठीक है, लेफ्ट साइड वाले को। अब पॉजिटिव कोरिलेशन जब 50 से ऊपर हो तब हम कहते हैं कि सही वाला पॉजिटिव कोरिलेशन है, 50% या 50 या 50 की वैल्यू यानी कि 0.5 से ऊपर हो, ठीक है। अगर ये 0.8 से ऊपर है ना, that means highly correlated, highly positively correlated. 0.8 या 80% एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, क्योंकि ये 1 की फ्रैक्शन में है तो 0.8 है, अगर ये 100 की हो तो 80% है, ठीक है, वही है ना, 80% या 0.8 टू 1। इसको बोलते हैं हाईली पॉजिटिव, इसको बोलते हैं पॉजिटिव। यहाँ पे अगर 0.3 तक हो तो इसको हम बोलते हैं स्लाइटली पॉजिटिव कोरिलेशन। जीरो के इर्द गिर्द 0 से 10 तक हो तो हम नहीं कहते पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। यूजुअली वी कांट से कि ये सिग्निफिकेंट कोरिलेशन है। सिग्निफिकेंट का मतलब है कि ना तो ये हाई है ना तो लो है, दरमियाना सा है बीच में। Same goes for here, minus में अगर 5 पे होगा, 0.5 पे, तो ये नेगेटिव कोरिलेशन है। 0.8 यानी कि माइनस पॉइंट एट पे होगा तो ये हाईली नेगेटिवली कोरिलेटेड दो फैक्टर्स हैं, ये वेरिएबल्स हैं। और अगर 100 होगा, 100 होता ही नहीं है बाय द वे, 100 सिर्फ उसी के साथ होता है जो खुद है वेरिएबल। फॉर एग्जाम्पल मेरी एज के बढ़ने से मेरी एज बढ़ रही है और दोनों एक दूसरे के साथ लिंक है। वो भोले वाली बात कि मैं हूँ और मेरे साथ भी मैं हूँ, फिर हाईली कोरिलेटेड ही होना है ना। मेरी एज के साथ मेरी एज बढ़ रही है, मेरे वेट के साथ मेरा वेट बढ़ रहा है, ऑफकोर्स बढ़ रहा है। तो हमेशा आप देखेंगे जब आप कोरिलेशन मैट्रिक्स ड्रॉ करते हैं मल्टीपल वेरिएबल्स का, ए बी सी, यहाँ पे भी ए बी सी, तो सेंटर लाइन जो होती है वो हमेशा 1 को शो करती है, हाईली कोरिलेशन। क्यों? क्योंकि ए का ए के साथ यहाँ पे कोरिलेशन आएगा, बी का बी के साथ यहाँ पे आएगा, सी का सी के साथ यहाँ पे आएगा, विच इज ऑलवेज 1। ये इसी वजह से ऑलवेज 1 होता है, ठीक है। अब कोरिलेशन मैट्रिक्स जब आप बनाते हैं तो आपके पास एक दो वेरिएबल की नहीं बल्कि सारे के सारे वेरिएबल्स की वैल्यूज आती हैं। अब आपको समझ आ गई ये 1 क्यों है। अब मुझे बताएं एज के बढ़ने से फेयर पे कोई फर्क पड़ रहा है? तकरीबन 9% है, 0.09 है, विच इज आई मीन not really good, बढ़ रहा है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, वेरिएशन ज़्यादा है। अच्छा, फिर इसके ऊपर भी वही वैल्यू, नीचे भी वही होती है। इसको अपर बोलते हैं कोरिलेशन मैट्रिक्स, ये लोअर कोरिलेशन मैट्रिक्स के अंदर है, दोनों की वैल्यू सेम होती है, ठीक है। अपर में जाएँ तब भी वो, फॉर एग्जांपल एज को फेयर के साथ किया तब भी वही है, फेयर को एज के साथ किया तब भी वही है, बात तो वही है ना। So this is how you see the relationships between two variables. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया जी किस तरीके से करते हैं रिलेशनशिप फाइंड आउट। अब एक और काम करना है हमने यहाँ पे, आसान काम है, हमने चेक करना है डीएफ के अंदर डॉट ग्रुप बाय करके, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। अब हम करेंगे सर्वाइव्ड का कॉलम, सर्वाइव्ड और एज, फिर हम इसका फेयर भी देखेंगे एंड ऑफ कोर्स इसको डबल कोटेशन मार्क्स देने क्योंकि दो डायमेंशंस हम देख रहे हैं यहाँ पे। मैं आपको बताता हूँ मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, just first complete this thing, मैं इसको रन करता हूँ, यहाँ पे चेक कीजिए। अब हम क्या चेक कर रहे हैं कि सर्वाइवल रेट जो है हमारा वो एज पे डिपेंडेंट है कि नहीं, समथिंग लाइक दैट। फिर फेयर पे कितना डिपेंड कर रहा है। So this is how you can say each group by function and then you can say again कि आपका जो एवरेज है कोरिलेशन मैट्रिक्स की बेस पे वो क्या बता रहा है। और बेसिकली ये सर्वाइवल रेट नहीं है, ये बेसिकली सर्वाइव्ड जो लोग किए थे उन्होंने कितना किराया दिया और कितना फेयर दिया, उनकी एवरेज है, ठीक है। अब इसको अगर आप कोरिलेशन मैट्रिक्स के साथ रिलेट करना चाहें सो you can say कि एज और फेयर बढ़ रहे थे तो सर्वाइवल रेट अगर एज ज़्यादा होगी तो ऑफकोर्स अगर उन्होंने फेयर भी ज़्यादा दिया होगा, क्या वो बचे कि नहीं बचे, something like that. So you can make sense out of it afterwards. लेकिन कोरिलेशन मैट्रिक्स जो है ये बेसिकली आपको रिलेशनशिप बनाने के लिए हेल्प आउट करता है। And this is how you can see कि कोरिलेशन मैट्रिक्स आपको किस तरीके से बता रहा है चीज़ें। एंड ऑफ कोर्स आप कोरिलेशन मैट्रिक्स को प्लॉट भी कर सकते हैं। Let me see kind bar if I can, here we go. Bar में नहीं होता, बेसिकली ये होता है आपका जो प्लॉट है ये बेसिकली हीट मैप में होता है, but I can show you कि कुछ इस तरीके से आप प्लॉट कर सकते हैं। एज का यहाँ पे आ रहा है ये फेयर के साथ, लेकिन दूसरा कोरिलेशन ये था। So we can always use different kind of other plots here. मुझे ये वाला पसंद नहीं है, सो हीट मैप जो है वो ज़्यादा पसंद है, बट आने वाले दिनों में जब डेटा विजुअलाइजेशन पढ़ेंगे then I will show you कि किस तरीके से आप हीट मैप बनाते हैं, और सी बॉर्न की लाइब्रेरी को हम यूज़ करने वाले हैं उस काम के लिए। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया जी कैसे हम काम करते हैं, कैसे हम चार डायमेंशंस देखते हैं। मैंने कोशिश किया बड़ी डिटेल में आपको समझाऊँ ये सारी चीज़ें, क्योंकि ये वो काम है जो आपने बड़े डेटा सेट पे करना है। सेम कोड चलने हैं, सेम एनालॉजीज चलनी है, डेटा आपकी तरफ से 26 मिलियन रोज़ का भी आ जाता है, सेम स्ट्रेटजीज यूज होनी है। This was basic four dimension analysis of EDA.
अभी बात ख़त्म नहीं हुई। We have to learn multiple more commands from Pandas, Seaborn, Matplotlib, Plotly. इन चारों को मिला के हम EDA करते हैं, फिर हमारी रिपोर्ट जनरेट होती है, which is an extensive task. ठीक है, अब अगले लेक्चर में मैं आपको मल्टीपल कमांड्स को डिवाइड करके distribution, comparison, composition and relationship में दिखाने वाला हूँ, एंड इंशाल्लाह you will see the power of exploratory data analysis. I am not sure कि आप लोग कितना इस चीज़ को समझ पाए हैं, लेकिन एक बात याद रखिएगा, डेटा कोई भी आ गया ना अब आपके पास, ये चार डायमेंशन आपने देख ली, आप उसी डेटा के ऊपर कम से कम दो पेजेस लिख सकते हैं। ये मेरा मानना है। मैंने जितना अभी आपको बताया, जितना इंटरप्रेट करके समझाया, जितनी चीज़ें बताई, तो आप उन पे बातें लिख सकते हैं। से फॉर एग्जांपल टाइटैनिक पे बात आ जाए, अब आपको पता होगा ना कि टाइटैनिक में भी औरतें और बच्चे बची थी, मर्द बेचारे साइड पे हो गए थे। फिर आपको ये भी पता होगा सिर्फ दो बंदे ऐसे थे जिन्होंने किराया बहुत हैवी दिया। अगर आपसे अब कोई पूछे कि टाइटैनिक के अंदर सबसे कम उम्र बच्चा क्या था, आपको पता होगा। अगर आपको ये कोई पूछे कि सबसे हाई, अ, जो एज थी वो कितनी थी, सबसे मैक्सिमम एज, आपको पता है। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर आपसे कोई पूछे कि क्रूज शिप में टाइटैनिक में ज़्यादा जवान थे, बच्चे थे, बूढ़े थे, आपको पता है कि तीस साल के लगभग थे। So these kind of information gives you some point जो आप काम कर सकते हैं। ठीक है, अब अगला काम हमने क्या करना है, मैं सिर्फ आपको एक ग्लिम्स दे देता हूँ जस्ट टू टेल यू कि बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई, अभी तो शुरू हुई है। हमने काम ये करना है, डेटा सेट्स के अंदर मैंने नेट माइग्रेशन का डेटा डाउनलोड किया हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। दिस इज़ द डेटा, ये कंट्री नेम है और ये ओरिजिनल डेटा है। This is not my created data, I actually downloaded this from World Bank. मैं आपको दिखाऊंगा कैसे करते हैं। ये कंट्री नेम है, ये कंट्री के कोड्स हैं, ये हैं जी ईयर्स उन्नीस सौ साठ से लेके दो हज़ार तेईस तक का डेटा नेट इमिग्रेशन का, माइग्रेशन का। इसका मतलब ये है कि दो हज़ार तेईस तक, नहीं दो हज़ार सात है कि दो हज़ार तेईस है, दो हज़ार तेईस तक, उन्नीस सौ साठ से लेके दो हज़ार तेईस तक किस कंट्री में से कितने लोग बाहर गए हैं और कितने लोग वापस आए हैं, उसकी नेट इमिग्रेशन का, नेट माइग्रेशन का डेटा है। कैसा डेटा है ये मैं आपको भी समझा देता हूँ। नेट माइग्रेशन क्या होती है, ये है जी नेट माइग्रेशन। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूँ, number of immigrants minus number of emigrants. अब आपको शायद पता हो कि एमी और इमी में क्या फ़र्क है। जो होते हैं ना आपके एमिग्रेंट्स, अब अभी मैं इसको समझाता हूँ। Calculation include both citizen and non citizens के ऊपर है ये डेटा। पॉजिटिव नेट इमिग्रेशन क्या कहती है, more people are moving into the country than leaving it, indicating an influx of population. अगर आपकी ये पॉजिटिव वैल्यू है, इसका मतलब ये है कि more people are moving into the country, यानी कि उस कंट्री के अंदर आ रहे हैं, अगर पॉजिटिव वैल्यू है। नेगेटिव वैल्यू का मतलब ये है कि ज़्यादा लोग चले गए हैं। एमी का मतलब होता है जो लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, एमिग्रेंट्स। इमिग्रेंट्स का मतलब होता है जो आए हैं। हम Pakistan छोड़ के आए हैं, we are emigrants in Pakistan. I am in Germany, तो मैं जर्मनी में इमिग्रेंट हूँ।
ठीक है। सो नेट माइग्रेशन का मतलब है number of immigrants minus number of emigrants. तो आप इस डेटा को ज़रा एनालाइज कीजिएगा। डेटा मैंने ऑलरेडी गिटहब पे पुल पुश कर दिया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। इसका छोटा सा EDA कीजिएगा अपने फ्री टाइम के अंदर और उसको समझ, समझिएगा खुद से कि कौन-कौन से इसमें पॉइंट्स हैं। ऑफ कोर्स ईयर वाइज है, आपको थोड़ी सा मसला होगा समझने के लिए, but that's the challenge, that is the basic thing जो आपने सीखनी भी है। चैट जीपीटी और बाकी चीज़ों को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, but at the end you should know कि कैसे काम करना है। ठीक हो गया जी। अब अगर आपका कोई क्वेश्चन है you can write down in the chat, and, uh, otherwise if you're, uh, looking this lecture later on, please write down in the comment section and I will try to answer.